बस मेरा सवाल था अगर आप रिशिका सादम प्रम CNN सवाल ये था कि वेस्ट यूपी में देखा जाए तो फेस्वान कैम्पेंग खतम उनों में एक हफ्ता बाकी है योगी जी और मुद्य अधितिनाज जी ने तो कैम्पेंग शुरू कर दिया है अखिलेश जी और आपने अभी तक वहाँ पे कैम्पेंग ने किया है वो एक सवाल था कॉंगर्स मानिफेस्टों ने तो आपने आंसर कर दिया पवन कर्यांजी ने तो openly support declare कर दे कि आपको PM बना चाहिए आपकी राय क्या है आप भी contenders बनेंगी 2019 के बाद उस्ट में देखो जहां तक मेरा PM बनने का स्वाल है तो यह मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अभी election चल रहा है जब result आजागा स्थिति किलियर हो जाएगी और जहां तक उत्तर प्रदेश में पच्छमी यूपी का आपने कहा कि वहां पर अभी आपने चुनाब परचार सुरू नहीं किया है तो मेरे खाल घबरानी के जरूरत नहीं आपको भी नहीं है और दूसरी भाटी को भी घबरानी के जरूरत नहीं है क्योंकि मेरा साथ अप्रेल से तो वहां पर चुनाब अभ्यान जो है हमारा सुरू हो जाएगा और पहली रैली जो है बिग रैली साथ अप्रेल को तो वहां पर तीन चार लोगसभा की जो सीटे जिसका Central Point जो है डिवन पड़ता है वहां पर होगी और वहां पर समाजवादी पाटी के जो अध्यक्ष है स्री अखलेश यादव भी होंगे और लोगदल के जो अध्यक्ष है श्री अजीश सिंग भी होंगे तो हमारी जो हमलोग सुरूबात कर रहे हैं वो साथ अप ऐसे कर रहे हैं क्योंकि वहाँ पर पहले चरण में तो ज़्यादा सीटो पर बोटिंग नहीं हो रहा है ज़्यादा लोग सबाब कि बहुत कम सीटो पर हो रहा है तो उसके सबसे हमने प्रोग्राम अपना उदर का पच्छमी यूपी का बनाया है लेकिन इसके इलावा पहले चरण में कुछ जिन जिन राजियों में पहले चरण में चुनाब हो रहे हैं तो उसका भी हमको जहां रखना चाहिए तो इसलिए और बाकी हमारी पार्टी के लोग उदर कमें लगी है और जहां तक मेरे सवाल है वो साथ अप्राइल से उदर सुरू हो जाएगा आप आना है जरूर मैं जी और इनिया रेडियो से महेश पूछना चाहरे कि थर्ड फरंट का जरूरिती अब है क्या इस पोलिटिकल सिटुएशन में पोस्ट पोल सिन्यारियों पूछना चाहरे अब यह तो वक्त आने पर रिजल्ट आएगा स्थिति क्लियर होगी तब ही हम कुछ कह सकते हैं और एक सवाल था कि जो डिविजन अफोर्स इस गटबंदन में आना चाहिए अगर वो बीजेपी को हेल्प करेगा या नुकसान होगा यह है इनियन एक्स्परस से जनार दरना होता है मुझे नहीं लगता है कि जो लोग यह केवल जो यहां की रिजनल पार्टीज हैं कांग्रेस और बीजेपी नेश्नल पार्टीज रिजनल पार्टीज यह इसके समका गलत प्रोपोगंड़ा कर रही हैं कि इससे इसको फायदा होगा हमारे अलाइन से मैं समझती हूँ क्योंकि जो यहां की जो रिजनल पार्टीज हैं उनको जनता अजमा चुकी है तो जितना यह लोग बोट काटेंगे हमारे अलाइन सको फायदा होगा और बीएसपी का मालूम है कि हमारा जो वीकर सेक्षन का बोट है वो अके लिए आंदरा के हर कॉंसिटोंसी में हर असम्बली सेग्मेंट में पार्लेमेंट सेग्मेंट में आपको मिलेगा तो और बीएसपी केवल इधर ही नहीं नेशनल लेवल पे हमने सर्व समाज को हम बीएसपी में जोड़े है और जो बीएसपी का बेसबोट है वो तो बड़े पेमाने पर जोड़ा है तो ये केवल हमारे अलाइन्स को उनसाब पहुचाने के लिए ये अंटी प्रोपोगंड है मेडम जी आप पावन करल्यान पार्टी में जैनसे नहीं क्या देखके अलाइन्स के आए है मैं ये देखकर आई हूँ क्योंकि इनके अंदर से स्री पावन करल्यान जी के अंदर से कुछ ऐसी चाहत है कि मुझे कुछ गरीब लोगों के लिए करना चाहिए अंदरा परदेश स्टेट के लिए कुछ करना चाहिए ये कुछ जन्त के वैलफियर में करना चाहते है और दूसरा क्या है कि इसलिए कि लोग कई स्टेट में भी है कई स्टेट में भी गए जाकर भी देखा यूपी में भी गए और दूसरा क्या है कि ये वेल क्वालिफाइड है, यंग है और इनको काफी तजर्बा है और आप लोग अच्छी परकार से आते हैं फिलम इंडेस्टी के बारे में भी आप लोगों को अच्छी परकार से मालूम है, तो हर जगा ये काम्याब रहे हैं, तो जब उदर सक्सेस्फूल हो गए हैं तो पॉलिटिक्स के उन्हें सक्सेस्फूल होंगे तो मुझे पूरा वरोसा है जरूर सक्सेस्फूल होंगे